दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग एक English romantic poet WILLIAM WORDSWORTH की एक पोएम को डिस्कस करेंगे। इस पोएम का नाम है lines written in early spring. इस पोएम को इंग्लिश लिटरेचर के सबसे फेमस कलेक्शन लिरिकल बैलेड्स में पब्लिश करवाया गया था। पोएम की सेटिंग कुछ इस तरह से है कि हमारे पोएट WILLIAM WORDSWORTH स्प्रिंग के सीजन की एक सुबह एक ग्रोव में जाकर बैठे हैं। ग्रोव, ग्रोव क्या होता है? ग्रोव समझते हैं आप लोग? ग्रोव होता है a group of trees planted close together. एक ऐसा बगीचा जहां पर बहुत सारे पेड़ पास-पास लगाए जाते हैं, ऐसी जगह को हम ग्रोव कहते हैं। वहां पर हमारे पोएट WILLIAM WORDSWORTH स्प्रिंग की एक सुबह जाकर बैठे हैं और नेचर को एंजॉय कर रहे हैं। मैं पोएम शुरू करता हूं, हमको सब समझ में आ जाएगा। पोएम की पहली लाइन कहती है I heard a thousand blended notes. यहाँ पे जिस वक्त पोएट ग्रोव में बैठे हैं वो कहते हैं आई हर्ड, मैंने सुना, अ थाउजेंड, हजारों, ब्लेंडेड नोट्स, मिली जुली आवाजें, मिक्स आवाजें। यहाँ पे ब्लेंडेड का मतलब होता है मिला जुला, मिक्स होना, और नोट्स का मतलब है यहाँ पर आवाजें। I heard a thousand blended notes. जब मैं वहां पे ग्रोव में बैठा हुआ था तो मैंने सुनी हजारों आवाजें। किस चीज़ की आवाजें? बर्ड्स की आवाजें, यानी नेचर में जो जो चीज़ें थी सबकी आवाज़ें सुनी। आगे वाली लाइन में पोएट बोलते भी हैं वाइल, जब, इन अ ग्रोव, एक ग्रोव के अंदर मैं बैठा हुआ था, इनका मतलब अंदर, अ ग्रोव बगीचे के अंदर, आई सेट, सेट का मतलब बैठना, रिक्लाइंड टेक लगाकर, रिक्लाइंड का मतलब टेक लगाकर बैठना। एक बगीचे के अंदर मैं टेक लगाकर बैठा हुआ था, शायद किसी पेड़ के सहारे बैठे होंगे हमारे पोएट। दो लाइनों का मतलब समझ में आया होगा। आगे पोएट बोलते हैं इन दैट स्वीट मूड, उस वक्त मेरा मूड बहुत स्वीट था। व्हेन प्लेजेंट थॉट्स, उस वक्त मेरे दिमाग में बहुत प्लेजेंट थॉट्स आ रहे थे, बहुत खुशनुमा विचार आ रहे थे। प्लेजेंट का मतलब खुशनुमा, थॉट्स का मतलब विचार आ रहे थे। लेकिन वही खुशनुमा विचार ब्रिंग, ब्रिंग का मतलब अपने साथ लाए, ब्रिंग का मतलब होता है लाना, सैड थॉट्स, बुरे विचारों को भी अपने साथ लेकर आए, टू माय माइंड, मेरे दिमाग में। वही प्लेजेंट थॉट्स अपने साथ लाए बुरे विचारों को मेरे दिमाग के अंदर। आगे वाली लाइनों में पोएट बोलते हैं टू हर फेयर वर्क्स। यहाँ पे नेचर के लिए बोल रहे हैं कि to her fair works, nature ने पूरी कोशिश की है अपने वर्क से, did nature link the human soul that through me ran, कि, कि नेचर ने अपने वर्क से पूरी कोशिश की है कि वो ह्यूमन सोल को नेचर के अलग-अलग टाइप के ब्यूटीफुल क्रीचर्स से कनेक्ट कर सके। इस लाइन का सीधा सा मतलब यह है कि नेचर ने पूरी कोशिश की है इंसान की आत्मा को खुद से कनेक्ट करने की, लेकिन and much it grieved my heart, इस चीज़ ने मेरे दिल को इतना ज़्यादा दुखी कर दिया टू थिंक ये सोचकर what man has made of man humanity ने अपना क्या हाल कर लिया है? इंसान ने इंसान को क्या बना दिया है? What man has made of man इंसान ने इंसान को क्या बना दिया है? अब यहाँ पे नेचर की ब्यूटी को देखना कितना खूबसूरती से बताते हैं पॉइंट वो बोलते हैं थ्रू प्रिमरोज टफ्ट्स प्रिमरोज एक टाइप का एक प्लांट होता है, एक फ्लावर होता है, उसके टफ्ट्स में से टफ्ट्स क्या होते हैं यहाँ पर? झाड़ियाँ टाइप से, उसके टफ्ट्स में से थ्रू का मतलब में से प्रिमरोज के टफ्ट्स में से in that green bower the periwinkle trail its wreaths in that green bower का मतलब ग्रीन पेड़ों के नीचे से पेरीविंकल्स के फ्लावर्स उगते हैं। मैंने पेरीविंकल बोल दिया पेरीविंकल्स पेरीविंकल्स कुछ इस टाइप का फ्लावर होता है। आगे पॉइंट बोलते हैं एंड इट्स माई फेथ और ऐसा मैं मानता हूँ इट्स माई फेथ का मतलब ऐसा मैं मानता हूँ दैट एवरी फ्लावर कि हर एक फूल enjoys the air and breathes हर एक फ्लावर इस फ्रेश हवा में सांस लेता हुआ एंजॉय करता है। ब्रीथ का मतलब होता है सांस लेना। फेथ का मतलब होता है विश्वास रखना। और पॉइंट यहाँ पे बोलते हैं द बर्ड्स अराउंड मी मेरे आसपास के पक्षी जो हैं होप्ड एंड प्लेड वो भी आपस में खेलते हैं एंजॉय करते हैं। सिर्फ़ फूल ही नहीं, पक्षी भी। देयर थॉट्स यानी उन पक्षियों के थॉट्स जो है I can not measure measure का मतलब होता है नापना। कि मैं समझ नहीं सकता कि उनके दिमागों में क्या चल रहा है पक्षियों के। I can not measure मतलब मैं नाप नहीं सकता। लेकिन बट द लीस्ट मोशन ये छोटा सा मोशन जो है, ये छोटे छोटे मूवमेंट्स जो है, जो नेचर के अंदर छोटी छोटी हरकतें हो रही है which they made it seemed a thrill of pleasure इन्होंने मुझे मुझे तो कम से कम प्लेजर से भर दिया है थ्रिल से भर दिया है। द बडिंग ट्विग्स ट्विग्स का मतलब होता है छोटी छोटी ब्रांचेस जो होती है ना, उनके लिए बोला गया है, जो पैदा हो रही है इस वक्त। वो छोटी छोटी ब्रांचेस पेड़ों की स्प्रेड आउट देयर फ़ैन वो अपने वो अपने को ऐसे फैला लेती है जैसे कोई फ़ैन हो। फ़ैन का मतलब होता है पंखा और स्प्रेड आउट का मतलब फैला लेना। To catch the breezy air breezy air मतलब मंद हवा को पकड़ने के लिए, महसूस करने के लिए, कैच करने के लिए। ब्रीजी एयर का मतलब मंद हवा। एंड आई मस्ट थिंक और इन सब चीज़ों ने मुझे सोचने पर मजबूर कर दिया do all I can that there was pleasure there कि ये सब भी इस प्लेजर को एंजॉय कर रहे हैं। इफ़ दिस बिलीफ अगर मैं ये बिलीव करता हूँ फ्रॉम हेवन बी सेंट कि ये सारे नेचुरल जॉयज जो हैं, ये सब हेवन से भेजे गए हैं If such be nature's holy plan, तो ये नेचर का डिवाइन प्लान है, मेरे को ऐसा लगता है। नेचर ने ही सब चीज़ों को बनाया है। तो यहाँ पे लास्ट लाइंस में पोएट बोलते हैं have I not reason to lament. Lament का मतलब होता है रोना। मेरे पास रोने का कोई कारण नहीं है इस बात पर कि what man has made of man, कि इंसान ने इंसान को क्या बना दिया है। और यहीं पर इन्हीं लाइंस के साथ ये पोएम खत्म होती है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आई होगी। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।